हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज हम बात करने वाले हैं मखाने के बारे में। मखाना जिसको इंग्लिश में बोलते हैं फॉक्स सीड्स, ये एक तरह का सीड है, एक तरह का बीज है जिसको डिराइव किया जाता है यूरेल फिरॉक्स नाम के एक प्लांट से। आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन में बहुत तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए मखाने का इस्तेमाल किया जाता है और इसके साथ साथ हम बहुत सारी इंडियन डिशेज़ में भी इसको इस्तेमाल करते हैं, करीज़ में डालकर, बहुत सारे डेजर्ट्स जैसे कि खीर है उसमें डालकर, और एज ए स्नैक भी बहुत सारे लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मखाना से हमें क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट्स हासिल होते हैं, कौन-कौन से ऐसे अच्छे बड़े हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो कि मखाने से हमें मिलते हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा अगर आप मखाना इस्तेमाल करते हैं या करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि मखाने में क्या-क्या बेनिफिट्स छुपे हुए हैं आपके लिए, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है या आपका ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ा हुआ है तो मखाना आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि आमतौर पे जो स्नैकिंग हम लोग करते हैं, चाहे वो बिस्किट्स की हो, चाहे वो नमकीन की हो, चाहे वो केक पेस्ट्रीज़ की हो, ये सभी चीज़ों में बहुत ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल, बहुत ज़्यादा ट्राइग्लिसराइड पाया जाता है। लेकिन जो मखाने होते हैं इनके अंदर कोलेस्ट्रॉल भी बहुत ज़्यादा कम होता है और इसके अंदर सोडियम भी बहुत कम होता है, फैट भी बहुत कम होता है। तो इसलिए अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ा हुआ है, तो आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है स्नैकिंग का मखाना। इसके अलावा जिन लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है उन लोगों के लिए भी मखाना खाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि मखाने के अंदर जो है वो सोडियम बहुत कम होता है और मैग्नीशियम ज़्यादा होता है, और ये दोनों ही चीज़ें आपके ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। जो लोग डायबिटिक होते हैं उनके लिए भी स्नैक का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होती है मखाने के अंदर। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स का मतलब है कि मखाना खाने के बाद जो आपकी ब्लड की शुगर है वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती है, शुगर कम रहती है, तो उसको बोलते हैं लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स। तो अगर आपको diabetes की प्रॉब्लम है और आप healthy snack ढूंढ रहे हैं कोई अपने खाने के लिए इन बिटवीन द मील्स, या शाम के नंबर में, या रात को सोते समय आपको भूख लगती है उस टाइम आप कोई चीज़ खाना चाहते हैं, तो उसके लिए मखाना एक बहुत अच्छा हेल्दी ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। मखाना खाने से आपकी स्किन की हेल्थ भी इम्प्रूव होती है, क्योंकि मखानों के अंदर बहुत सारे ऐसे एमिनो एसिड्स, ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो कि स्किन को डेवलप करने में, स्किन का टेक्सचर अच्छा करने में, स्किन को स्मूथ बनाने में, ब्लेमिशेस दूर करने में, झाइयाँ झुर्रियाँ दूर करने में आपकी मदद करते हैं। तो अगर आप अपनी स्किन का टेक्सचर इंप्रूव करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मखाना बहुत अच्छी चीज़ है। एज ए स्नैक आप इसको दिन में दो तीन बार आराम से ले सकते हैं। जिन लेडीज़ को डिलीवरी के बाद ब्रेस्ट मिल्क कम होता है उन लेडीज़ के लिए भी मखाना बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि इसको खाने से जो ब्रेस्ट मिल्क का प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है। इसके अलावा जो लोग weight loss करना चाहते हैं उनके लिए भी मखाना बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि मखाने के अंदर कैलोरीज कम होती हैं बहुत ज़्यादा और फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। फाइबर ज़्यादा होने से और कैलोरीज कम होने से एक आइडियल डाइट बन जाती है स्नैकिंग के लिए मखाना। ज़्यादा फाइबर खाने से एक तो आप ज़्यादा फुलर फील करते हैं, आपको भूख कम लगती है और आपकी जो गट है, जो पेट है, उसके अंदर से फैट्स का एब्जॉर्प्शन भी कम होता है। इसके अलावा क्योंकि इसके अंदर लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी है, जैसा मैंने आपको अभी बताया, तो ये आपकी बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स भी कम प्रोवाइड करती है, कैलोरीज भी कम प्रोवाइड करती है और ये दोनों ही चीज़ें मिलकर आपको weight loss करने में मदद करते हैं। आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन के अकॉर्डिंगली मखाना जो होता है ये एफ्रोडियसिक होता है, यानी ये सेक्सुअल स्ट्रेंथ को बढ़ाने का काम करता है। तो अगर आप लो लिबिडो से परेशान हैं या आपको कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम है तो उस केस में भी आप मखाने को इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध में पकाकर मखाना लेने से आपको इस चीज़ के लिए ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा मखाने के अंदर कैल्शियम बहुत ज़्यादा पाया जाता है, तो जिन लोगों के अंदर कैल्शियम डिफिशियंसी होती है या हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं या फिर ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम होती है या आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है या जॉइंट पेन की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों के लिए भी मखाना लेना बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। मखाना खाने के लिए अच्छा रहता है कि पहले आप उसको रोस्ट कर लें। हल्की आंच पे, हल्के तवे पे आप थोड़े से मखाने ले लीजिए और उनको हल्का सा भून लीजिए। ये मेक श्योर कर लीजिए कि जो मखाने के आप भून रहे हैं वो हमेशा हल्की आंच पे भून रहे हैं, क्योंकि तेज़ आंच पे आप कभी भी अगर मखाने को भूनेंगे, रोस्ट करेंगे तो उससे उनके जलने का ख़तरा रहता है और उनके ख़राब होने का ख़तरा रहता है। हल्की आंच पे हल्का सा आप उसे भून लीजिए तो इससे वो थोड़े करारी हो जाएँ, थोड़े क्रंची हो जाएँ और उसके बाद आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं एज ए स्नैक। जब भी कभी आप मखाने को स्टोर करें तो मेक श्योर कर लीजिए कि उसको आप एयर टाइट कंटेनर के अंदर स्टोर करें, क्योंकि बहुत जल्दी मॉइस्चर को ये गेन करता है और मॉइस्चर लेने के बाद मखाना जो है वो फुचफुचा हो जाता है, थोड़ा पिचपिचा सा हो जाता है, आपको खाने में मज़ा भी नहीं आएगा और आपके दांतों में भी वो अटकना शुरू हो जाएगा, चिपकना शुरू हो जाएगा। तो हमेशा मेक श्योर करें कि जब भी आप मखाने को रोस्ट करने के बाद रखें तो एयर टाइट जार के अंदर रखें। बहुत सारे लोग एक गलती करते हैं, बहुत ही कॉमनली मैंने देखा है कि जब वो मखाने को रोस्ट करते हैं तो उसके अंदर टेस्ट के लिए या तो थोड़ा सा घी डाल देते हैं या फिर थोड़ा सा बटर डाल देते हैं, या फिर भूनने के बाद उसके अंदर मसाला या नमक या कुछ ऐसी चीज़ डाल देते हैं जिससे वो थोड़ा चटपटा हो जाता है। ये एक गलत प्रैक्टिस है, क्योंकि अगर आप उसके अंदर घी तेल डाल रहे हैं या बटर डाल रहे हैं तो आप उसकी जो एक प्रॉपर्टी है यानी कम फैट वाली, उसको आप डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, उसको बेकार कर रहे हैं, उस फ़ायदे से आप अपने आप को वंचित रख रहे हैं। या फिर अगर आप उसके अंदर नमक या मसाला डाल रहे हैं तो आप उसके अंदर एडेड सोडियम डाल रहे हैं, तो उस केस में भी आपकी जो बेनिफिट मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिलेगा। तो जब भी आप कभी मखाना इस्तेमाल करें हमेशा उसको बिना घी के, बिना बटर के या बिना मसाले के इस्तेमाल करें। हाँ, आप रोस्टेड मखाने के अंदर थोड़ी सी वेजीज काट के डाल सकते हैं, प्याज डाल सकते हैं, खीरा डाल सकते हैं, टमाटर डाल सकते हैं, थोड़े से पीसेस डाल सकते हैं पनीर के, ये सब चीज़ें आप डाल सकते हैं, उससे काफ़ी टेस्ट इंप्रूव हो जाएगा। लेकिन जो मसाले हैं या तेल घी है उसे डालने से बचिए। और जब भी कभी आप इसको इस्तेमाल करें, कोशिश करें कि फ्रेशली इस्तेमाल करें भूनने के बाद, तो ज़्यादा आपको क्रंची फील होंगे। स्टोर आप कर सकते हैं नो डाउट एक एयर टाइट जार के अंदर, लेकिन एयर टाइट में स्टोर करने के बावजूद भी कई बार देखा गया है कि उसके अंदर मॉइस्चर आ जाता है। तो बेटर है, बेस्ट है कि आप उसको एकदम फ्रेशली रोस्ट करें और उसके बाद फ्रेशली उसको खा लें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आज इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे एक बड़ा सा लाइक दीजिए और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। कोई क्वेश्चन अगर आपका है इससे रिलेटेड या कोई भी और आपका क्वेश्चन है अपनी सेहत से रिलेटेड, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस टाइम आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.